तो आज हम लेके आए हैं paneer kofta की recipe, जिसको हम बहुत ही आसानी से अब घर के ही सामानों से बना के तैयार करेंगे। एकदम से सॉफ्ट paneer kofta की recipe और बिना हम टमाटर के बनाएँगे। तो आज की recipe ज़रूर देखिएगा आप कि बिना टमाटर के हम कैसे इस recipe को बनाएँगे और बहुत ही टेस्टी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो हमने ले लिया है पनीर, 200 ग्राम पनीर लिया है हमने और दो उबले हुए आलू ले लिए हैं। तो इसको हम कद्दूकस करेंगे। कद्दूकस करने से क्या होता है कि थोड़ा सा भी आलू के पीसेस मोटे नहीं मिलते हैं, एकदम से बारीकी हो जाता है, इसलिए हम इसको कद्दूकस कर लेंगे। तो आलू को और पनीर को दोनों को साथ में ही हम कद्दूकस कर लेते हैं। तो देखिए कद्दूकस हमने कर लिया है पनीर को और आलू को। अब इसमें हम डालेंगे कुछ मसाले। तो हमने लिया है मिर्ची पाउडर आधा चम्मच और डालेंगे हम आधा चम्मच गरम मसाला और थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। धनिया डालने से टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। नमक डालेंगे स्वाद अनुसार और डालेंगे थोड़ा सा काली मिर्च। काली मिर्च ज़रूर डालिए, कोफ्ते में फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। डालेंगे जीरा पाउडर, जिसको हमने आधा चम्मच ले लिया है। और फिर हम इसमें ऐड कर रहे हैं मैदा दो चम्मच। आप कॉर्नफ्लोर भी डाल सकते हैं और इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अगर आपको अपना डो थोड़ा सा भी गीला लग रहा हो तो आप इसमें और थोड़ा सा मैदा या कॉर्नफ्लोर ऐड कर सकते हैं, क्योंकि हमें ज़्यादा नरम नहीं बनाना है एकदम से कि टूट जाए, इसलिए इसका हमें बॉल्स बनाना है। तो चलिए हम इसको बॉल्स बना लेंगे। तो आप छोटा बड़ा जिस साइज़ का बनाना है बना सकते हैं। देखिए मैंने बॉल्स रेडी कर लिया है और हमने रख दिया है कढ़ाई में तेल गर्म होने के लिए। तो हम इसको फ्राई करेंगे। तो चलिए डाल देते हैं फ्राई करने के लिए तेल में। तो याद रखें गैस का फ्लेम ज़्यादा हाई नहीं रखना है आपको, मीडियम फ्लेम पे ही इसको फ्राई करना है, नहीं तो कोफ्ते बाहर से जल जाएँगे। तो इसको चलिए दोनों तरफ से हम अच्छे से सेक लेते हैं और बहुत ही हल्के हाथों से करिए, क्योंकि कोफ्ता बहुत ही मुलायम रहता है, सॉफ्ट रहता है, तो टूटने का डर रहता है। लेकिन आप इसका बाइंडिंग अच्छे से किए हैं तो नहीं टूटेगा ये। तो देखिए दो मिनट के लिए हम इसको अच्छे से फ्राई कर लिए हैं। अब इसको हम निकाल लेंगे क्योंकि हमारा कोफ्ता रेडी हो गया है। आप कलर देख सकते हैं। तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कमेंट में ज़रूर बताइएगा कैसी लगी हमारी recipe. तो हमने निकाल लिया है और हम उसी कढ़ाई में डालेंगे एक चम्मच जीरा और डालेंगे कटा हुआ प्याज। हमने तीन से चार प्याज लिया है तो इसमें डालेंगे और हम काजू और दस से बारह लहसुन के कली डाल के इसको अच्छे से मिलाते हैं और फ्राई करेंगे। दो मिनट, तीन मिनट लगेगा इसको फ्राई करने में। तो देखिए हल्का ब्राउन हो गया है प्याज। तो बस हम गैस करेंगे बंद और इसको हम निकाल लेंगे प्लेट में ठंडा होने के लिए, क्योंकि हमें इसी का ग्रेवी बनाना है। हम टमाटर की यूज नहीं कर रहे हैं, बिना टमाटर का आज हम कोफ्ते बनाएंगे। तो चलिए इसको हम ठंडा करके डालते हैं मिक्सर जार में। अब इसका हम पेस्ट बना लेते हैं। तो देखिए हमने पेस्ट बना लिया है। तो चलिए अब ग्रेवी तैयार करते हैं। तो कढ़ाई में हम हमने वही कढ़ाई ले लिया है, उसमें तेल बचा हुआ था तो उसी में डालेंगे हम खड़े मसाले। तो हमने इलायची ले लिया है और दालचीनी, एक तेज पत्ता, तो इसको हमने डाल दिया है इसी में। अब हम इसमें डालेंगे जीरा आधा चम्मच और डालेंगे इसी के साथ हम अब बटर। तो हमने बटर का यूज़ किया है, अगर आपके पास है तो डालिए, नहीं तो आप देसी घी डाल सकते हैं, उससे भी टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तो इसको मिक्स कर लेते हैं और अब इसी समय हम डालेंगे एक चम्मच भर के लाल मिर्ची पाउडर और आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। इससे कलर बहुत ही अच्छा आता है ग्रेवी में। और उसको याद रखें, आप डालते समय हाई फ्लेम ना करें, एकदम से लो कर लें या तो बंद करके गैस तब डालिए। और अब इसमें हम डाल देंगे पेस्ट जो हमने बना के रखा था प्याज का। तो इसको डाल के हम दो मिनट के लिए अच्छे से फ्राई करेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो देखिए इसको हम दो मिनट के लिए ऐसे ही भूनते रहेंगे मसाले को। तो दो मिनट हो गया है हमें चलाते हुए। तो इसमें हम ऐड करेंगे एक चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच गरम मसाला। बस हमें और कोई भी मसाला नहीं लेना है, ये घर में बहुत ही आसानी से सबके मिल जाता है। तो इसको भी अच्छे से मिला लेते हैं और इसको हम चलाते हुए दो मिनट ऐसे ही पकाएंगे। तो देखिए मसाले अच्छे से मिक्स हो गया है। आप देख सकते हैं कितना अच्छे से ऑयल भी छोड़ दिया है। ग्रेवी हमारा पक गया है। तो उसमें हम ऐड करेंगे पानी। तो हमने लिया है एक कप पानी, इसमें हम डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स करते हैं। अगर ज़रूरत है तो आप फिर से डाल सकते हैं पानी, अगर ज़्यादा गाढ़ा आपको ग्रेवी लग रहा हो तो। इसमें डालेंगे नमक, इसको मिक्स कर लेते हैं अच्छे से।
और इसको हम ढक के दो मिनट के लिए पकाएंगे ताकि वहाँ पानी अच्छे से पक जाए। तो देखिए आप कितने अच्छे से ग्रेवी पक गया है, लेकिन अभी हम इसमें दो मिनट और पकाएंगे। तो आप देखिए मैंने बोला ना इसमें मैं टमाटर की यूज नहीं कर रही हूँ और बिना मलाई के भी मैं बनाऊंगी तो मैं इसमें दूध डालूंगी, मलाई भी यूज नहीं कर रही हूँ। आप अगर मलाई डालना चाहते हैं तो आप डाल सकते हैं, लेकिन दूध से भी वही स्वाद आएगा जो मलाई आप डालेंगे। तो मैं मलाई तो इसको ढक के हम दो मिनट के लिए और पका लेंगे। तो देखिए हमारा ग्रेवी बनके तैयार हो गया है बिल्कुल से, और इसको हम मिला लेते हैं। तो देखिए paneer kofta बनाना कितना आसान है, बहुत ही आसानी से। तो देखिए हमने टमाटर का यूज नहीं किया था, तो अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच भर के टमाटो केचप। ये बहुत ही आसानी से सबके घर में मिल जाता है, इसलिए मैंने इसका यूज किया है। तो बिना टमाटर के आप देखिए ना कैसे बनाते हैं paneer kofte की recipe. तो हरा धनिया कटा हुआ डाल देंगे और गैस को करेंगे बंद और ग्रेवी को हम थोड़ा सा होने देंगे ठंडा। कोफ्ते याद रखें कभी भी गर्म सब्जी में ना डालें, क्योंकि बहुत ही सॉफ्ट रहता है, वो टूट जाता है, इसलिए हल्का सा ठंडा करके तब उसके ऊपर आप कोफ्ता बॉल डालें। तो देखिए ग्रेवी हो गया है हल्का ठंडा। अब इसको हम प्लेट में डालेंगे और इसके ऊपर डालेंगे अब जो हमने कोफ्ते बना के रखे थे। तो आप जब सर्व करें खाने तब आप प्लेट में डाल दें। तो देखिए हमने रख दिया है कोफ्ते। अब इसके ऊपर से हम थोड़ा सा ग्रेवी और डालेंगे। बहुत ही सॉफ्ट कोफ्ते बने हैं, सब्जी तो बहुत ही अच्छी बनी है। इसके ऊपर हम थोड़ा सा मलाई ऐड करेंगे। तो देखिए हमारा paneer kofta बनके तैयार हो गया है बहुत ही आसानी से। तो अगर आपको हमारी recipe पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करिए। आपको मैं इसको काट के भी दिखाती हूँ। देखिए बहुत ही सॉफ्ट है, आप देख सकते हैं, और कितनी आसानी से कम चीज़ों से बन के तैयार हो गया है। तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.